आप सभी का स्वागत है Tiwari Academy में। कैसे हैं आप लोग? मुझे उम्मीद है कि आप लोग बहुत स्वस्थ होंगे, बेहतर होंगे और जहाँ भी है वहाँ पर कर रहे होंगे खूब सारे मज़े, है ना? आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपकी कक्षा पाँच में ईवीएस यानी पर्यावरण अध्ययन के अंतर्गत आने वाले अध्याय 8 की। क्या शीर्षक है हमारे आज के इस अध्याय का? मच्छरों की दावत। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले लिखा है मलेरिया की जांच। देखते हैं आइए कि इसमें क्या दिया हुआ है। यहाँ पे लिखा हुआ है रजत के बारे में। क्या बताया है कि रजत जो है वो आज बहुत दिनों के बाद आया है स्कूल, और ये भी बताया गया है कि रजत जैसे ही स्कूल आया तो क्या हुआ कि जितने भी बच्चे थे ना वो सभी उसे घेर कर खड़े हो गए, और उनमें से जो आरती है वो पूछती है कि अब तुम कैसे हो? रजत जवाब देता है कि ठीक हूँ, धीरे से जवाब दिया रजत ने। फिर जसकीरत कहता है घर पर तो खूब खेलते होगे। तब रजत चिढ़ जाता है और चिढ़कर बोलता है बुखार में खेलने का दिल नहीं करता, ऊपर से कड़वी दवाई भी खानी पड़ी और खून टेस्ट भी करवाना पड़ा। फिर जसकीरत कहता है खून टेस्ट? वह क्यों? बहुत दर्द हुआ होगा। रजत कहता है नहीं, जब सुई चुभी तो लगा जैसे चींटी ने काटा हो। दो तीन बूंद खून लेकर टेस्ट करने से पता चला कि मुझे मलेरिया है। तब नैन्सी कहती है मलेरिया तो मच्छर के काटने से होता है। रजत कहता है हाँ, पर पता तो खून की जांच से ही चलता है। फिर जसकीरत कहता है मेरे घर में तो आजकल बहुत मच्छर है, पर मुझे तो मलेरिया नहीं हुआ। नैन्सी कहती है अरे भाई, मलेरिया हर मच्छर के काटने से थोड़े ही होता है, वह तो बीमारी वाले मच्छर से ही होता है। आरती कहती है मुझे तो सारे मच्छर एक ही जैसे लगते हैं। रजत कहता है होते तो अलग-अलग होंगे। अब ये देखिए, कांच की स्लाइड पर खून की बूंदें, मलेरिया मादा मच्छर एनाफिलिस से फैलता है, ये याद रखिएगा। मलेरिया जिस मादा मच्छर से फैलता है उसका नाम है एनाफिलिस, ठीक है। और यहाँ पर आप देखिए कि डॉक्टर मरियम स्लाइड को माइक्रोस्कोप यानी सूक्ष्मदर्शी से देखते हुए, इस माइक्रोस्कोप से एक चीज़ हज़ार गुना बड़ी दिखती है, इसीलिए खून के अंदर की बारीकियाँ साफ दिखाई पड़ती हैं। कई माइक्रोस्कोप से तो इससे भी ज़्यादा बड़ा ही दिख-, बड़ा दिखाई देता है। अब आगे नैन्सी कहती है क्या, सुनिए, क्या उसी जगह से खून लिया था जहाँ मच्छर ने काटा था? रजत कहता है नहीं भाई, मच्छर ने कब और कहाँ काटा ये तो मुझे भी नहीं पता। नैन्सी कहती है खून में क्या दिखा होगा, उसमें क्या होगा जिससे मलेरिया का पता चल पाया। अब हमारे लिए कुछ एक्सरसाइज है। एक्सरसाइज क्या है? पता करो। क्या पता करना है हमें? क्या तुम किसी को जानते हो जिसे कभी मलेरिया हुआ हो? कैसे पता लग पाया था कि उन्हें मलेरिया है? तो मैं आपको बता दूं कि मुझे एक बार खुद मलेरिया हो गया था, तब मुझे भी ब्लड टेस्ट से ही पता चला कि मलेरिया है, ठीक है, खून की जांच से।
इसके बाद आगे लिखा है, उन्हें मलेरिया होने पर क्या क्या तकलीफ़ हुई। तो मैं आपको बताऊं कि मुझे बार बार तेज़ बुखार आ जाता था, और वो भी ऐसे नहीं, पहले ठंड लगती थी फिर बुखार आता था। आगे लिखा है, मच्छरों के काटने से और कौन कौन सी बीमारियां होती हैं बताइए। तो मैं आपको बता दूं, हाल ही में हम नाम जानते हैं जैसे कि फाइलेरिया का, चिकनगुनिया का, डेंगू का, मलेरिया का, ये सब बीमारियां मच्छरों के काटने से होती हैं। और भी फिर आगे लिखा है, कौन से मौसम में मलेरिया ज़्यादा फैलता है, और ये भी लिखा है क्यों। तो मैं आपको बता दूं कि जो बरसात का मौसम होता है ना, उसमें क्या होता है, हर तरफ नमी होती है, हर तरफ पानी होता है, ऐसे में ये मच्छर से बीमारी फैलने का खतरा ज़्यादा है। तो आप लिख सकते हैं उत्तर में कि बरसात के मौसम। फिर आगे है, मच्छरों से बचने के लिए तुम्हारे घर में क्या-क्या उपाय किए जाते हैं। अपने साथियों से भी पता करो कि वो बचाव के लिए क्या करते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि आ, मेरे घर में ना प्रॉपर फिनाइल से पोछे वगैरह लगते हैं, कहीं पे भी हम नमी नहीं रहने देते, कोशिश यही करते हैं कि सब कुछ साफ स्वच्छ रहे। रात को सोते समय भी हम मच्छरदानी का उपयोग करते हैं, है कि नहीं। ये सब उपाय किए जाते हैं। फिर आगे लिखा है, यहाँ पर खून की जांच की रिपोर्ट दी गई है। इसमें किन शब्दों से पता चल रहा है कि मरीज को मलेरिया है। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं। यहाँ पे लिखा है, malarial parasite found in blood sample, खून में मलेरिया के जीवाणु पाए गए हैं। ये वो शब्द हैं जिससे पता चल रहा है कि इसे मलेरिया हो गया है रजत को। ठीक है, मलेरिया की दवाई, यहाँ पे बताया है कि मलेरिया की दवाई बहुत पुरानी समय से सिनके सिनकोना पेड़ की छाल से बनाई जाती है। पहले तो लोग छाल को उबाल कर और छान कर ही इस्तेमाल करते थे, लेकिन अब छाल से दवाई बनाते हैं। अब एक और चीज़ हमारे सामने है मलेरिया के बाद, वो है एनीमिया। एनीमिया क्या होता है, तो देखिए मैं आपको बताता हूँ। आरती कहती है, खून टेस्ट तो मेरा भी हुआ था, सिरिंज यानी इंजेक्शन भरकर खून लिया था, जांच में तो एनीमिया निकला। अब रजत पूछता है, वह क्या होता है? आरती कहती है, डॉक्टर ने कहा कि खून में हीमोग्लोबिन या आयरन की कमी है। डॉक्टर ने ताकत की दवाई दी, गुड़, आंवला, हरी पत्तेदार सब्जियां ज़रूर खाने के लिए कहा। ये भी बताया कि इनमें आयरन यानी लोहा होता है। तब नैन्सी कहती है, कहीं उन्होंने मजाक तो नहीं किया, भाई खून में लोहा कैसे? <laughs> जसकीरत कहता है, कल अखबार में इस बारे में आया था। रजत हंसते हुए कहता है, तो फिर तुमने लोहा खाया? आरती कहती है, ओहो, यह कोई चाबी वाला लोहा थोड़ी होता होगा, पता नहीं कैसा होता होगा। जब मैंने खूब सब्जियां खाई तो मेरा हीमोग्लोबिन बढ़ गया। अब आगे है कि दिल्ली के स्कूलों में एनीमिया के कारण परेशानी। मैं इसे आपके सामने पढ़ता हूँ, थोड़ा ध्यान से सुनिएगा।
यहाँ लिखा है 17 नवंबर 2007 दिल्ली। नगर निगम के बहुत से स्कूलों में हज़ारों बच्चे एनीमिया का शिकार हैं। इससे बच्चों की शारीरिक और दिमागी तंदुरुस्ती पर असर होता है। इस कारण बच्चे ठीक से बढ़ नहीं पाते हैं और उनमें फुर्ती भी कम होती है। जो कुछ पढ़ाया जाता है उसे समझने में भी परेशानी होती है। आजकल इन स्कूलों में बच्चों के हेल्थ कार्ड बन रहे हैं और उनकी जांच भी चल रही है। एनीमिक बच्चों को आयरन यानी लोहे की दवाई दी जा रही है। अब बताओ, ये दो रिपोर्ट हैं। पहली रिपोर्ट है क्लिनिकल विकृति रिपोर्ट, क्लिनिकल पैथोलॉजी रिपोर्ट, केंद्रीय सरकार स्वास्थ्य योजना, सेंट्रल गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम। यहाँ पर बताया गया है, नाम है आरती, आयु है बारह, स्त्री या पुरुष तो वो फीमेल है यानी स्त्री है, रोग की पहचान यानी डायग्नोसिस है एनीमिया, ठीक है। नॉर्मल रेंज 12 टू 16 ग्राम इतना होना चाहिए, 8 ग्राम निकला है यानी कि कम है, है ना। एक और है क्लिनिकल पैथोलॉजी की रिपोर्ट यानी क्लिनिकल विकृति report, central government health scheme. यहाँ पे है आरती बारह, फीमेल, एनीमिया, नॉर्मल रेंज इतनी है, निकला दस दशमलव पाँच, पैथोलॉजिस्ट, ठीक है ना। अलग अलग डेट का ये है, ये बीस जून का है और ये पंद्रह सितंबर का है 2007, ठीक है। अब समझो, आरती की रिपोर्ट के हिसाब से हीमोग्लोबिन कम से कम कितना होना चाहिए था, बारह से सोलह, है ना। आरती की हीमोग्लोबिन कितने दिनों में बढ़ पाया, लगभग तीन महीने, है ना, ऐसा समझ लीजिए जुलाई, अगस्त और सितंबर। अखबार की रिपोर्ट में एनीमिया से होने वाली परेशानी के बारे में क्या लिखा है? अखबार की रिपोर्ट में एनीमिया से होने वाली परेशानी के बारे में यही लिखा है कि शारीरिक और दिमागी तंदुरुस्ती पर इसका असर होता है, है ना, और बच्चे जो हैं वो ठीक से बढ़ नहीं पाते और उनमें फुर्ती भी कम होती है। क्या तुम्हें तुम्हारे घर में किसी को खून टेस्ट की ज़रूरत पड़ी है, कब और क्यों? तो मैं आपको बता दूं कि जब भी हमारे घर में कोई बीमार होता है और डॉक्टर के यहाँ जाते हैं और जब फीवर होता है, ठंड लग के बुखार आता है, तो अक्सर ब्लड टेस्ट किया जाता है, यानी खून की जांच होती है, ये जांचने के लिए कि कहीं मलेरिया तो नहीं है, है ना। और भी बहुत सारे समय समय पर जब हम डॉक्टर को दिखाने जाते हैं और डॉक्टर को ऐसा लगता है कि भाई कोई बड़ी बीमारी तो नहीं है या कोई ऐसी बीमारी तो नहीं है जिसका पता खून की जांच से ही संभव है, तब ब्लड की ब्लड टेस्ट किया जाता है। आगे है खून टेस्ट से क्या पता चला था। खून टेस्ट जब भी होता है तो उससे वो जो बीमारी होती है या जो कमी होती है ब्लड में उसका पता चल जाता है। क्या तुम्हारे स्कूल में कभी हेल्थ जांच हुई है, स्वास्थ्य जांच हुई है, डॉक्टर ने तुम्हें क्या बताया? मेरे स्कूल में एक बार हुई थी, आ, मेरे दांतों की भी जांच हुई थी और डॉक्टर ने मुझे बताया था कि मेरे दांत एकदम स्वस्थ हैं। पता करो किसी डॉक्टर से या अपने बड़ों से पता करो कि खाने में किन चीज़ों में लोहा होता है। तो देखिए मैंने पता किया था, मेरे बड़ों ने मुझे बताया था कि पालक और हरी सब्जियों में लोहा होता है, इसके अलावा चने में भी होता है, है ना, गुड़ में भी होता है, गुड़ चने में, ठीक। मच्छर के बच्चे, समझो, जसकीरत कहता है मलेरिया के बारे में एक पोस्टर तो हमारी क्लास के बाहर ही लगा है, सभी झटपट पोस्टर देखने पहुंच गए। अब ये पोस्टर है, मैं पढ़ता हूँ, ध्यान से देखिएगा।
क्या आप मच्छरों को दावत दे रहे हैं? सावधान, मलेरिया, डेंगू, चिकनगुनिया हो सकता है। सबसे पहले लिखा है, आसपास पानी इकट्ठा जमा न होने दें, गड्ढों को भर दें, पानी के बर्तन, टंकी, कूलर को साफ रखें, हर हफ्ते सुखाएं, मच्छरदानी का इस्तेमाल करें और गड्ढों में भरे पानी में मिट्टी का तेल छिड़कें। समझ गए आप? अब रजत देखो क्या बोल रहा है। देखो इस पोस्टर में लार्वे के बारे में क्या लिखा है, वे क्या होते हैं? नैन्सी कहती है मच्छरों के छोटे बच्चे, ये दिखने में मच्छर जैसे बिल्कुल नहीं होते। आरती ने कहा तुमने कहाँ देखे? नैन्सी कहती है हमारे घर के पीछे रखे पुराने घड़े में बहुत दिनों से पानी भरा पड़ा था, उसमें पतले पतले छोटे भूरे से रंग के कीड़े तैरते देखकर मैं हैरान रह गई। मम्मी ने बताया कि मच्छर पानी में अंडे देते हैं, उन्हीं से ये निकले हैं, इन्हें लार्वे कहते हैं। तो रजत कहता है फिर तुमने क्या किया? नैन्सी ने बोला पापा ने फ़ौरन घड़े का पानी फेंक दिया और घड़ा साफ करके सुखाकर उल्टा रख दिया। जसकीरत कहता है मुझे शाजिया आंटी ने बताया था कि मक्खियों से भी बीमारी होती है, पेट की बीमारी। रजत कहता है मक्खी तो काटती नहीं है, वह कैसे बीमारी फैलाती होगी? तो अब बताओ, क्या तुमने ऐसा पोस्टर कहीं लगा हुआ देखा है? ये पोस्टर कौन लगाता होगा? अखबार में इस तरह के पोस्टर कौन देता होगा? इसमें किन बातों पर ध्यान दिलाने की कोशिश की गई है? तुम्हें क्या लगता है कि इसमें टंकी, कूलर और गड्ढों के चित्र क्यों दिखाए गए हैं? देखिए सबसे पहले तो इस प्रश्न की बात कर लेते हैं कि क्या तुमने ऐसा पोस्टर कहीं और लगा हुआ देखा है या नहीं। तो आप बताइए, क्या आपने ऐसा पोस्टर कहीं लगा देखा है? मैं आपको बता दूं कि मेरे स्कूल में भी ऐसा पोस्टर लगा है और इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि मैंने कई अस्पतालों में भी ऐसे पोस्टर लगे देखे हैं। इसके बाद लिखा है ये पोस्टर कौन लगाता होगा, है ना। तो मैं आपको बता दूं कि जो लोग जागरूकता से जुड़े हुए हैं, सरकार के विभिन्न संस्थान, विभाग, इसके अलावा और भी बहुत सारे लोग हैं जो स्वास्थ्य संबंधी गतिविधियों से जुड़े हैं, वो ऐसे पोस्टर देते हैं, लगाते हैं। लिखा है इनमें किन बातों पर ध्यान दिलाने की कोशिश की गई है, तो इनमें उन तमाम बातों पर ध्यान दिलाने की कोशिश की है जो कि सावधानी बरतने से संबंधित है, जिससे कि कोई बीमारी ना फैले। फिर है कि तुम्हें क्या लगता है कि इसमें टंकी, कूलर और गड्ढों के चित्र क्यों दिखाए गए? क्योंकि ये वही जगह है जहाँ पे पानी जमा हो सकता है काफ़ी दिनों का, ख़राब पानी जिसमें ऐसे मच्छरों के लार्वा हो सकते हैं और उनसे बीमारियाँ फैल सकती हैं। अब आगे है सोचो और पता करो। क्या लिखा है कि सोचो पानी में मछलियाँ डालने के लिए क्यों कहा होगा, ये मछलियाँ क्या-क्या खाती होंगी? तो ये जो मछलियाँ हैं ये सारी गंदगी को साफ़ रखती होगी, इसीलिए पानी में मछली डालने के लिए कहा होगा।
ठीक है, फिर यहाँ है पानी में तेल का छिड़काव करने में क्यों कहा गया होगा। तो मैं आपको बता दूं कि पानी में जब मिट्टी का तेल डाला जाता है ना, तो उससे वो ज़िंदा नहीं रह पाते लार्वा उसके अंदर, इसीलिए पता करो मक्खी से कौन कौन सी बीमारियां फैलती हैं और उसके बाद ये लिखा है कैसे फैलती हैं। ठीक है, तो देखिए मैं आपको बताता हूँ। क्या आपने सुना है कि मक्खियाँ जब खाने पे बैठती हैं तो वो बहुत ही गंदगी फैलाती हैं, है ना? उससे क्या होता है ना कि बीमारियाँ फैलती हैं। मक्खी पहले गंदी जगह पे बैठती है, फिर उन गंदगी वाली जगहों से उठ कर के वही मक्खी जब भोजन पर बैठ जाती है, घर में बैठती है, तो वो सब तरफ फैलाती है गंदगी। ठीक है ना। टाइफाइड, हैजा, डायरिया, ये सब की सब बीमारियां हैं, उन बीमारियों के नाम हैं जो मक्खी से फैलती हैं। इसके बाद आगे है खोज खबर। कक्षा के सभी बच्चे दो या तीन समूहों में बट जाएं और ग्रुप्स में, और समूहों को आपस में ये तय कर लेना होगा कि स्कूल और आसपास के इलाके में कौन सी जगह का निरीक्षण कौन करेगा। स्कूल में या स्कूल के आसपास इन जगहों को देखो, क्या इन जगहों पर कहाँ कहीं पानी इकट्ठा है या नालियाँ बंद है। अगर हाँ तो उसमें सही का निशान लगाओ, है ना। तो यहाँ पर आप लगा सकते हैं। यहाँ लिखा है, फिर आगे छोटी मोटी जानकारी देनी है कि जैसे यहाँ कितने दिनों से पानी इकट्ठा है, इन जगहों की सफाई की जिम्मेदारी किसकी है, पानी में क्या क्या नज़र आ रहा है, इन गड्ढों और नालियों की मरम्मत करवाने की जिम्मेदारी किसकी है, क्या इनमें से किसी जगह पर इकट्ठे हुए पानी में लार्वे भी दिखे, इन जगहों पर पानी इकट्ठा होने से क्या क्या परेशानियाँ हो रही हैं, वगैरह वगैरह। ये तमाम प्रश्नों के उत्तर आपको देने पड़ेंगे, ठीक है ना। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ लिखा है पोस्टर बनाओ और जिम्मेदारी याद दिलाओ। अपने समूह में कूलर, टंकी, नालियों जैसी जगह जहाँ पर पानी इकट्ठा होता है साफ रखने के लिए पोस्टर बनाओ। स्कूल और घर के आसपास अब ये पोस्टरों को लगा दो और पता करो कि तुम्हारे स्कूल के आसपास की सफाई कराने की जिम्मेदारी आखिर है किसकी। और इसके साथ ही हमें यह भी पता करने के लिए कहा गया है कि चिट्ठी किसके नाम लिखनी है, कौन से दफ्तर में जाएगी। अपनी कक्षा की तरफ से उन्हें इलाके की सफाई के बारे में जानकारी देते हुए पत्र लिखो। अब एक सर्वे रिपोर्ट हमारे सामने है, इसे मैं पढ़ता हूँ, आप ध्यान से सुनिएगा, इसमें हमें जानकारी मिलने वाली है। कुछ और बच्चों ने भी सर्वे किया, उनकी रिपोर्ट के कुछ अंश यहाँ दिए गए हैं, आओ इन्हें पढ़ें। सबसे पहले समूह एक है, इसमें बताया है कि हमारे स्कूल में नल के पास कुछ हरा हरा सा था जिसे काई यानी एक तरह के पौधे कहते हैं। काई से वहाँ फिसलन भी ज़्यादा थी, बारिश में तो ये काई बहुत बढ़ जाती है। हमें तो लगता है ये पानी में उगने वाले छोटे छोटे पौधे हैं। समूह दो के बच्चों ने लिखा, समूह के सॉरी स्कूल के पास तालाब छोटे छोटे पौधों से भरा पड़ा है, देखने पर पानी तो नज़र ही नहीं आता। एक आंटी ने बताया कि ये पौधे तो अपने आप ही उग गए हैं।
तालाब के आसपास गड्ढों में भी पानी जमा है, इसमें हमने लार्वे भी देखे हैं। आसपास लगे पौधों को छूने पर बहुत सारे मच्छर जो छुपे बैठे थे उड़ गए। जसकीरत को लगता है कि ये गंदा तालाब पास में है, इसीलिए उसके घर में इतने मच्छर हैं। अब बताओ, अगर तुम्हारे घर या स्कूल के आसपास तालाब या नदी हो तो उसे देखने जाओ, है ना? क्या पानी में या उसके आसपास हरी भरी काई देखने को दिखाई दे रही है? तो हाँ, जब आप जाते हैं ऐसी जगह पर तो पानी में और उसके आसपास आपको ये हरी काई देखने को मिल जाती है। इसके बाद है, तुमने काई और किन किन जगहों पर देखी है? तो जहाँ पर भी नमी होती है वहाँ पर हम काई को देख सकते हैं। क्या किनारे पर या पानी में कुछ पौधे दिख रहे हैं? उनके नाम पता करो। अब वो किसी भी तरह के पौधे हो सकते हैं ना, तो आप उनके नाम पता कर सकते हैं और उनके चित्र भी अपनी कॉपी में बना सकते हैं, क्योंकि आखिर आप एक आला दर्जे के चित्रकार जो ठहरे, है ना। इन्हें लगाया गया है या फिर ये अपने आप उग गए? तो अक्सर ऐसे पौधे जहाँ पानी होता है वहाँ पे अपने आप उग जाया करते हैं। पानी में और क्या-क्या दिख रहा है सूची बनाओ, तो वो आप लिख सकते हैं कि भाई लार्वा दिख रहा है, मच्छर का गंदगी दिख रही है, हरी हरी काई दिख रही है, वगैरह वगैरह। मच्छर के पेट की कहानी वैज्ञानिक की ज़ुबानी। पढ़ता हूँ, ध्यान से सुनिएगा। ये है रोनाल्ड रॉस, एक वैज्ञानिक है। यह मज़ेदार किस्सा आज से लगभग सौ साल पहले का है। एक वैज्ञानिक यह पता लगाया कि मलेरिया मच्छर से फैलता है। चलो उनसे ही सुनते हैं कि वे इस बारे में क्या कहते हैं। तो अब रोनाल्ड रॉस कहते हैं, मेरे पिता भारतीय थल सेना में जनरल थे। मैंने डॉक्टरी की पढ़ाई की, लेकिन मेरी दिलचस्पी कहानियाँ पढ़ने, कविता लिखने, संगीत और ड्रामे में थी। खाली समय में मैं यही सब किया करता था। उस समय मलेरिया से बहुत जानी जाती थी। यह बीमारी ज़्यादा बारिश और दलदल वाले इलाकों में पाई जाती थी। कुछ लोगों का सोचना था कि गंदगी में कुछ जहरीली गैसें होती होगी जिससे ये बीमारी फैलती है। एक डॉक्टर ने मलेरिया के मरीज़ के खून में माइक्रोस्कोप से बहुत छोटे-छोटे बारीक जीवाणु देखे थे, लेकिन ये समझ में नहीं आ रहा था कि ये जीवाणु खून में कैसे पहुंचते होंगे। मेरे विज्ञान के गुरु ने अंदाज़ा लगाया और कहा, मुझे लगता है कि शायद मलेरिया मच्छर से फैलता है। इसकी जांच करने के लिए मैं दिन रात मच्छरों के पीछे ही पड़ गया। हम एक एक मच्छर के पीछे बोतल लेकर दौड़ते, फिर मलेरिया के मरीजों को मच्छरदानी में बिठाकर उन मच्छरों को दावत देते। एक मच्छर को अपना खून चुसाने के लिए मरीज को एक आना मिलता। मुझे सिकंदराबाद के अस्पताल के वे दिन हमेशा याद रहेंगे। मच्छर को काट कर खोलना और उसके पेट के अंदर ताक झांक। एक बार मैं भी मलेरिया का शिकार हो गया। माइक्रोस्कोप पर झुककर बारीकियां देखते देखते शाम तक आंख जैसे धुंधला सी जाती थी, गर्दन अलग अकड़ जाती। इतनी गर्मी थी फिर भी पंखा नहीं झेल सकते थे, क्योंकि हवा से तो मच्छर उड़ जाते।
माइक्रोस्कोप में यह सब करने के बावजूद कुछ हाथ नहीं लगा। एक दिन किस्मत मेहरबान हो ही गई। हमने कुछ मच्छर पकड़े जो देखने में थोड़े अलग थे। इनका रंग भूरा था और पंख छींटेदार थे। उनमें से एक मच्छरी के पेट में देखते देखते कुछ काला काला सा दिखा। गौर करने पर पता चला कि वो छोटे छोटे जीवाणु बिल्कुल वैसे ही थे जैसे हमने मलेरिया के मरीजों के खून में देखे थे। उसी से हमें यह सबूत मिल पाया कि मच्छर से ही मलेरिया फैलता है। रोनाल्ड रॉस को दिसंबर 1902 में चिकित्सा के क्षेत्र में बड़ा पुरस्कार मिला, नोबेल पुरस्कार। 1905 में मरते हुए भी वह कह रहे थे, कुछ ढूंढ लूँगा, नया ढूंढ लूँगा। अब हम क्या समझे? अपने घर में, स्कूल में और आसपास मच्छर न हो, उसके लिए तुम्हारी क्या ज़िम्मेदारी है? इसके लिए तुम क्या क्या करोगे? तो आसपास नमी नहीं इकट्ठी होने दोगे, है ना? गंदा पानी नहीं जमा होने दोगे। जो पौधे अपने आप उग गए, जिनका कोई काम नहीं है, जिन पे मच्छर बैठ सकते हैं, जो गंदगी फैलाते हैं, उन्हें साफ रखोगे, है ना? कैसे पता कर सकते हैं कि किसी को मलेरिया तो नहीं है, है ना? उसे ठंड लग के बुखार आता होगा, शरीर कमज़ोर पड़ जाता होगा, और भी बहुत सारी चीज़ें उससे पता किया जा सकता है, है ना? चलिए, मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा, समझ भी आया होगा। और इसी तरह आप, जैसे आपने वीडियो देखा है, मैं चाहता हूँ कि आप अपने दोस्तों को भी इसे शेयर कर दें ताकि वे लोग भी ये जानकारी को प्राप्त कर पाएँ। आपसे मेरी इसी तरह फिर मुलाकात होगी अगली नई जानकारी के साथ, नए वीडियो में, नए चैप्टर के साथ। तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।